तो फ्रेंड्स, त्यौहार है तो मिठाइयाँ, नमकीन सभी कुछ हैं। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बेसन की बर्फ़ी, वो भी दानेदार। तो देखिए कैसे बनेगी। यहाँ पर मैंने एक कटोरी घी लिया है, ये शुद्ध घी है। इसको मैंने थोड़ा सा बचा लिया और उसमें मैंने डेढ़ कटोरी बेसन लिया। इसको इसके साथ में भून लिया और भूनते हुए बचा हुआ जो घी था उसका थोड़ा सा दो चम्मच मैंने फिर से डाल लिया। अब देखिए भूनते हुए काफ़ी अच्छी तरह से भुन चुका है। इसमें हम थोड़ा सा कलर डालेंगे, आप चाहें तो कलर को स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद जब बेसन अच्छी तरह से भुन जाएगा और उसमें खुशबू आने लगेगी, उसका कलर चेंज हो जाएगा, तब हम इसमें पिसी हुई शक्कर को ऐड करेंगे और उसको भी इसके साथ में मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कटोरी नारियल का बूरा भी लिया था, इसको भी इसमें मिक्स कर लिया। अब देखिए सारी चीज़ें आपस में मिक्स कर लेंगे और देखने पे भी कलर इसका काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने इसमें कलर भी डाला था। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे दानेदार बनाने के लिए इसमें थोड़े से पानी के छींटे देंगे। जब हम इसमें पानी के छींटे देंगे तो हमारी जो शक्कर है धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। देखिए आप इसे लगातार चलाते रहिए ताकि ये जले ना। इसके बाद हम इसमें एक से दो चम्मच शुद्ध घी फिर से ऐड करेंगे और इसको पूरे बेसन में मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे और ड्राई फ्रूट्स आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें पहले ही डाल दिए हैं। और इस इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखिए ये पूरा बेसन हमारा दानेदार हो गया है। अब जब काफ़ी देर हो गई है चलाते हुए तो ये धीमी लौ पे है और इसको हमने ग्रीस की हुई थाली पर ले लिया है और इसको अच्छी तरह से दबाकर सेट कर लेंगे। एक से डेढ़ घंटे के बाद हम इसके पीसेस बना लेंगे। हमारी दानेदार बेसन की बर्फ़ी बिना चाशनी मावा के तैयार है। हाँ, आपके लिए एक ट्रिक है, यदि आपकी दानेदार बर्फ़ी पूरी तरह से सेट होने के बाद भी बिखर रही है तो आप पूरे जो भी आपने उसका मिक्स बनाया है उसको अच्छी तरह से फिर से मिक्स कर लीजिए और पैन में आधा कप पानी लीजिए और उसमें आधा कटोरी शक्कर डालकर उसे उबाल लीजिए। जब शक्कर बॉयल होने लगेगी तो सारा मिक्स उसमें डालकर अच्छी तरह से चला लीजिए और उसके बाद एक थाली में घी से ग्रीस करके उसके बाद दोबारा से उसको सेट कर दीजिए। आपकी दानेदार बर्फ़ी बहुत बढ़िया और लाजवाब बनेगी, आप करके देखिएगा।